शिरीमती तुलसी गोडा समाज सेवा परियावरन नंगे पैर, पारमपरिक धूती, खेट से राष्टुपती भवन तक सम्मान पाने का सफर तुलसी गोडा परियावरन को लेकर काम करती हैं, उम्रस 77 बरस है, करनाटक से हैं तुलसी गोडा को पदमशरी सम्मान से नवाजा गया है, कुछ लोग तुलसी को जंगलों की इंसाइकलोपीडिया भी कहते हैं वजह, पौधों और जंगल की शानदार समझ बीते छे दशकों से सक्रिय तुलसी 30,000 से जादा पौधे लगा चुकी है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक, जब तुलसी दो बरस की थी, तब उनके पिता दुनिया से चल बसे मा के साथ नरसरी में पेड पौधों से जुड़ा काम करने से शुरू हुआ सफर, 70 साल की उम्र में रिटायर्मेंट के बाद भी जारी है ऐसे वक्त में जब धर्ती बचाने के लिए दुनिया के नेता एक जुट हो रही है और जानकार नेताओं की कथनी करनी के फर्क को उजागर कर रही है तब भारत के गाओं की तुलसी की कहानी और सम्मान उम्मीद जगाती है डेकन हैराल में छपी रिपोर्ट में स्थानिय लोगों के हवाले से बताया गया है कि तुलसी वन विभाग के वन रोपन कारिक्रम में सक्रिय रहती थी उनके काम को देखते हुए विभाग ने उनकी सेवाओं को नियमित कर दिया 14 साल काम करने के बाद वो रिटायर हुई उनकी पैंशन ही उनकी आजीविका का एक मात्र जरिया है उन्हें अपने उगाए हर किस्म के पौधे के बारे में पूरी जानकारी है उनके फायदे के बारे में और उन्हें कितना पानी चाहिए हर चीज की जानकारी उनके पास है उन्हें उतना ही ग्यान है जितना किसी वनस्पती विग्यानिक को होता है वो बनो की संडक्षन को लेकर लोगों में लगातार जागरुकता पहलाने का काम करती रहती हैं तुलसी का जन्म एक आर्थिक रूप से कमजोर परिवार में हुआ वो करनाटक में हलक की जनजाती से तालुक रखती है महस दो साल की उम्र में पिता को खो दिया वो कभी स्कूल नहीं गई गरीबी की वज़े से उन्हें बच्चपन में ही अपनी मा के साथ देहारे मजदूरी का काम करना पड़ा बहुत कम उम्र में उनकी शादी हो गई थी लेकिन कुछ सालों में ही उनके पती की भी मौत हो गई इसके बाद उन्होंने अपने लिए एक ऐसी जंदगी बनाई जो आज पूरे देश के लिए प्रेणना है